हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand live में। दोस्तों यहाँ पर असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी Simdega की तरफ से विज्ञापन जारी किया गया है विभिन्न पदों पर नियुक्ति संबंधित। तो हम लोग यहाँ पर इस विज्ञापन को पूरी डिटेल्स में देखने वाले हैं कि उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है और यहाँ पर आपका कितना सैलरी दी जाएगी आपको और क्या उम्र होनी चाहिए आपकी, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में देखेंगे। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जिला स्वास्थ्य समिति Simdega अंतर्गत sadar hospital Simdega के आईसीयू वार्ड कोविड हॉस्पिटल के लिए specialist medical officer, paramedical staff एवं अन्य कर्मियों की आवश्यकता है। निम्न विवरण विवरणी के अनुसार यहाँ पर अनुसार योग्य अभ्यर्थियों का कोविड काल तीन से छः माह के लिए यहाँ पर अस्थायी रूप से नियुक्ति करने हेतु दिनांक आठ आठ दो हज़ार बीस को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से सिविल सर्जन कार्यालय Simdega में Walk-in-Interview के माध्यम से यहाँ पर स्क्रीनिंग के माध्यम से चयन किया जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन से पद हैं। तो पहला पद जो है वो मेडिकल ऑफिसर के लिए है, यहाँ पर फिजिशियन के लिए है, दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है एमबीबीएस मेडिसिन और equivalent degree from institute recognised by Medical Council of India. और यहाँ पर उम्र की सीमा रखी गई है वो अप टू सिक्सटी सेवन ईयर्स तक जो है यहाँ पर वो आवेदन कर सकते हैं। अगला पद जो है यहाँ पर वो देख लीजिए, दूसरा नंबर का पद एनेस्थेटिस्ट के लिए है, यहाँ पर दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो MBBS with post graduate degree diploma from any MCI recognised institution in anaesthetics, ठीक है। डिजायरेबल जो है यहाँ पर तीन या तीन साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए। अप टू सिक्सटी सेवन ईयर्स उम्र सीमा यहाँ पर भी रखी गई है। अगला पद जो है वो भी यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के लिए है, जिसमें जैसा कि आप देख पा रहे हैं दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी। क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है एमबीबीएस और equivalent degree from institution recognised by Medical Council of India. और यहाँ पर उम्र सीमा की बात करें तो सिक्सटी सेवन ईयर्स रखा गया है। उसके बाद अगला जो चौथा पद है वो यहाँ पर देख लीजिए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है, एक पदों पर यहाँ पर नियुक्ति की जानी है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो मास्टर डिग्री और इक्विवेलेंट क्लिनिकल साइकोलॉजी यहाँ पर होना चाहिए। तो यहाँ पर सिक्सटी साल की जो उम्र सीमा रखी गई है वो यहाँ पर आपकी अधिकतम उम्र सीमा रखी गई है और नेगोशिएबल यहाँ पर जो है वो सैलरी आपको दी जाएगी, ठीक है, आपकी एक्सपीरियंस के आधार पर यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। अगला जो है यहाँ पर पद है वो स्टाफ नर्स के लिए है, कुल जो है बारह पदों पर नियुक्ति की जानी है। टेन प्लस टू और intermediate with three years experience of general nursing and midwifery training from government recognised institution registered under Jharkhand Nursing Council. तो यहाँ पर टेन प्लस टू होना चाहिए, इंटरमीडिएट होना चाहिए और तीन साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए नर्सिंग और मिडवाइफरी ट्रेनिंग किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। और यहाँ पर सैलरी जो दी जाएगी आपको वो पंद्रह हज़ार रुपये दी जाएगी और यहाँ पर उम्र सीमा जो रखी गई है वो सिक्सटी ईयर्स तक रखी गई है।
अगला पद जो है वो कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए है, तीन पदों पर नियुक्ति की जाएगी और यहाँ पर ठीक है ten plus two with A D C A one experience यहाँ पर मांगा गया है। हिंदी इंग्लिश टाइपिंग यहाँ पर स्किल होनी चाहिए और सैलरी जो दी जाएगी आपको यहाँ पर वो बारह हज़ार रुपये प्रति माह दी जाएगी। अप टू सिक्सटी ईयर्स यहाँ पर जो है वो साठ साल के उम्र तक यहाँ पर जो है वो आवेदन कर सकते हैं। अगला जो है यहाँ पर पद है वो सपोर्ट स्टाफ के लिए है, तीन पदों पर नियुक्ति की जाएगी। Ten plus two with experience यहाँ पर medical line must able to work in emergency wards की एक्सपीरियंस यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। टेन प्लस टू यहाँ पर क्वालिफिकेशन होना चाहिए। बारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, साठ साल तक के यहाँ पर उम्र सीमा रखी गई है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए अगला पद जो है वो वार्ड अटेंडेंट के लिए यहाँ पर है। वार्ड अटेंडेंट के लिए तीन पदों पर नियुक्ति की जाएगी। क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पर तो टेन प्लस टू यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर medical line must able to work in emergency ward, emergency ward में कार्य करने की क्षमता होनी चाहिए। बारह हज़ार यहाँ पर आपको सैलरी दिया जाएगा, वेतन दिया जाएगा। उम्र सीमा साठ साल रखी गई है। उसके बाद अगला जो पद है वो ANM के लिए है, बारह पदों पर नियुक्ति की जाएगी और जिसमें कि यहाँ पर टेन प्लस टू और intermediate completed ANM course from government recognise institutions registered under Jharkhand nursing council की तरफ से यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। बारह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी, उम्र सीमा साठ साल रखी गई है ANM पद के लिए, ठीक है। टेन प्लस टू और ये इंटरमीडिएट और कंप्लीट होना चाहिए आपका ANM का कोर्स किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से। अगला पद जो है वो ड्रेसर के लिए है, दो पदों पर नियुक्ति की जानी है। Ten plus two with training and experience of dresser work, ten plus two होना चाहिए आपका। साथ ही साथ यहाँ पर ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। बारह हज़ार रुपये का आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, अप टू सिक्सटी ईयर्स उम्र सीमा रखी गई है। अगला जो पद है वो ओटी असिस्टेंट के लिए है, दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी और यहाँ पर दसवीं पास होनी चाहिए with training experience of OT assistant, ठीक है। ओटी असिस्टेंट के पद पर आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए। पंद्रह हज़ार रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी और उम्र सीमा जो रखी गई है वो साठ साल रखी गई है। अगला पद जो है वो फार्मासिस्ट के लिए है, दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी। डिप्लो क्वालिफिकेशन की बात करें तो diploma in pharmacy from a government recognise registered under Jharkhand state pharmacy council, knowledge of computer, ठीक है। साथ ही साथ जो है यहाँ पर आपके क्वालिफिकेशन में जो है वो कंप्यूटर के भी नॉलेज होनी चाहिए। डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से जो कि झारखंड सरकार के अंदर रजिस्टर्ड हो। और यहाँ पर आपको सैलरी जो दी जाएगी वो अठारह हज़ार नौ सौ रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। उम्र सीमा यहाँ पर सिक्सटी ईयर्स रखा गया है। अगला पद जो है वो यहाँ पर देख लीजिए तेरह नंबर का जो पद है वो लैब टेक्नीशियन के लिए है, दो पदों पर यहाँ पर नियुक्ति की जाएगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ten plus two D M L T with two years of experience यहाँ पर होनी चाहिए। Hospital and basic knowledge of computer यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। तो लैब टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर टेन प्लस टू होना चाहिए आपका, डी एम एल टी होना चाहिए दो साल का एक्सपीरियंस के साथ यहाँ पर, और कंप्यूटर में भी काम करने का नॉलेज होना चाहिए। अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी और उम्र सीमा यहाँ पर साठ साल रखी गई है। तो विहित प्रपत्र में पूर्ण आवेदन संबंधित कागजात से के साथ यहाँ पर अटैच कर बंद लिफाफा में दिनांक छः आठ दो हज़ार बीस को कार्यालय अवधि में रजिस्टर्ड बाय पोस्ट स्पीड के माध्यम से यहाँ पर हाथों हाथ के द्वारा सैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी Simdega पिन कोड जो है वो eight three five two two three के पते पर जमा किया जा सकता है। तो इस एड्रेस पर यहाँ पर आप जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर रजिस्टर जो एड्रेस दिया गया है उस पर। और यहाँ पर दिनांक आठ आठ दो हज़ार बीस को योग्य अभ्यर्थी अपने अपने मूल प्रमाण पत्रों एवं बायोडाटा के साथ सिविल सर्जन कार्यालय में पूर्वाह्न ग्यारह बजे अपराह्न चार बजे तक Walk-in-Interview में भाग ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देख सकते हैं, मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक कर पूरी डिटेल्स में देख सकते हैं। और पता जो है यहाँ पर भेजने का वो ये है यहाँ पर, ठीक है, इस पते पर आपको यहाँ पर भेजना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस पर सारी जानकारी जो है आपको मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई आपको तो जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।